नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रदीप आचार्य और आप सबने मुझे डिजी लैब या ऑनलाइन दूरदर्शन क्लासेस में देखा होगा। मैं आप सबके लिए त्रैमासिक परीक्षा के आदर्श पेपर ला रहा हूँ और इंग्लिश के बाद अब ये हिंदी का पेपर है। तो आइए इसको पूरा सॉल्यूशन देखते हैं, पर उसके पहले आप सब इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्लास को लाइक कर लीजिए। और एक बात और बता दूँ, मैं कभी चीटिंग का सपोर्ट नहीं करता और ना ही आप सबके लिए चीटिंग कराऊंगा। यह पेपर केवल मॉडल पेपर है और इसमें से क्वेश्चंस आ सकते हैं, आने की पूरी पूरी संभावना रहती है, पर ये orignal paper नहीं है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला, सभी प्रश्न अनिवार्य सब जानते हैं, इसको ठीक से देखेंगे तो आपको बहुत सारी हेल्प मिल सकती है। पहला ही क्वेश्चन क्या है, सूरदास जी की रचना। सूरदास जी की रचना क्या है? सूरसागर, साहित्य लहरी है, सूरसारावली। तो ये सभी इनकी रचनाएं हैं। अगला, सूरदास जी इस रचना के रचनाकार माने जाते हैं। इस रस के, सूरदास जी की रचनाओं में कौन सा रस मिलता है? श्रृंगार, वात्सल्य, दोनों या कोई नहीं। तो श्रृंगार का इनको माना जाता है, पर वात्सल्य भी इनकी रचना में मिलता है, तो दोनों ही इसका आंसर है। कभी-कभी श्रृंगार अकेला भी मुख्यतः से छापा जाता है, पर श्रृंगार और वात्सल्य दोनों ही एनसीईआरटी की बुक में आंसर दिए हैं। सभापति का भाषण कहाँ छपा था, आपको पता होना चाहिए, बहुत सरल क्वेश्चन है। उपदिन में कौन सा समास है? तो जब कोई ऐसा अक्षर, सामासिक शब्द कोई हो और उस सामासिक शब्द में दो शब्द होंगे, तो पहला अक्षर कोई ऐसा अक्षर हो जो किसी का नाम भी ना हो, ना ही क्रिया हो, तो वो अव्ययी भाव समास आप आंख बंद करके लगा सकते हैं। जैसे उपदिन में दिन तो एक नाम है, समय का नाम है कि दिन है या रात है, परंतु जैसे वर्ष भी एक नाम है, ऋतु नाम है, पर उप किसी का नाम नहीं होता, ना ये क्रिया होती है। तो जब आपको सामासिक शब्द में पहला अक्षर, पहला शब्द, दो शब्दों में से पहला शब्द अगर अव्यय मिल जाए या जो नाम ना हो किसी स्थान गुण विशेष का, न क्रिया हो, तो वो अव्ययी भाव समास होता है। जैसे उपदिन, उपकृष्णम, प्रतिदिन, सुदिन, निर्मक्षिकम, निर्मक्षिका, ये उपसर्ग लग के बन रहे हैं, तो ये सब अव्ययी भाव में आएंगे। तत्पुरुष में आता है जब दो शब्द जुड़े और कोई ना कोई संबंध हो, जैसे राम सेवक, राम बाग, घर सूर, ऐसे करके। गोपियों ने कृष्ण की को बड़भागी कहा, यहाँ बड़भागी से क्या तात्पर्य है? तो जानते हैं सूरदास जी ने जो रचना करी है उसमें गोपियाँ और कृष्ण का संवाद है। गोपियाँ कृष्ण को बड़भागी कहती हैं, बड़भागी मतलब बड़े भाग्य वाले। यहाँ बड़बोला आंसर नहीं है, ये सब कुछ आंसर नहीं, इसका आंसर ये होगा। अगला क्वेश्चन है, मास्टर मोतीलाल की को किसकी मूर्ति बनाने को कहा दिया गया है? बनाने का दिया गया है मतलब कहा गया है किसको, किसकी मूर्ति बनाने के लिए? सुभाष चंद्र बोस, सुमित्रा नंदन, राजेश जोशी या प्रदीप। तो आप सब जानते हैं सुमित्रा नंदन पंत, सॉरी मास्टर मोतीलाल जी को सुभाष चंद्र जी की मूर्ति बनाने का जिम्मा दिया गया, जिसमें वो चश्मा और कैप्टन अली की बात आती है। वीर रस का स्थायी भाव क्या है? तो उत्साह या शांत या निर्वेद या कोई नहीं। तो निर्वेद तो है शांत रस का स्थायी भाव, और शांत अपने आप में एक रस है। उत्साह का स्थायी स्थायी वीर रस का स्थायी भाव, तो इसका आंसर होगा ए। खाली स्थान भरिए। रसात्मक वाक्य को खालिस्तान कहते हैं, रसात्मक वाक्य को काव्य कहते हैं। सूरदास ने खालिस्तान भाषा में रचना की तो ब्रज भाषा में। मात्रा वर्ण यति गति लय तुक आदि से सहित रचना नाटक एकांगी या छंद क्या कहलाती है? तो छंद कहलाती है। दोहा में कितने चरण होते हैं? तो दोहा में चार चरण होते हैं। हाँ, इसके साथ ध्यान रहें, रोला और हरिगीतिका, बसंत तिलका, सवैया, इन पांच छह छंदों को याद करने की कोशिश करें, इनमें से कोई भी आ सकता है परीक्षा में। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले खाली स्थान होते हैं, क्या होते हैं? तो काव्य की शोभा बढ़ाने वाले अलंकार कहलाते हैं, आभूषण के जैसे होते हैं अलंकार। रमणीय अर्थ का प्रतिपादक होता है, क्या होता है? काव्य होता है, ये काव्य की परिभाषा ही है। श्रृंगार क्या है? खालिस्तान एक रस है, तो श्रृंगार रस है या वीरता? तो श्रृंगार एक रस है, वीरता तो गुण हुआ, वीर रस है मगर। अब हम सही गलत पर आते हैं। रीतिकाल की रचनाएं रसभूषण व काव्य रसायन है। रीतिकाल की रचनाएं रसभूषण और काव्य रसायन है, ये सही है या गलत? बिल्कुल सही है। तो भी निपातों में गिने जाती हैं, तो या भी जो है निपात है कि नहीं? हाँ बिल्कुल सही है, पहला दूसरा सही हो गया। ये आप रटो मत क्योंकि ये पेपर नहीं आना, पर इसमें से कुछ ना कुछ जरूर आएगा। तो रीतिकाल की रचना है, रसभूषण भी है, काव्य रसायन भी है, तो और भी दोनों निपात, जैसे मैं तो गया, तुम भी चलो, ये भी तो, ये सब निपात कहलाते हैं। कृष्ण भक्ति और श्रृंगार के प्रसिद्ध रचनाकार सूरदास हैं, बिल्कुल सही है। आत्मकथा, एकांकी, आलोचना, निबंध आदि ये गद्य विधाएं हैं, बिल्कुल सही है। अगला, जयशंकर प्रसाद छायावाद के कवि हैं, बिल्कुल सही है ये। और जार्ज पंचम की रचना, जार्ज पंचम की नाक, ऐसा कुछ जो पाठ है उसके रचनाकार कमलेश्वर हैं, बिल्कुल सही है। की नाक है, मिस हो गया जो। अब आपसे एक शब्द में उत्तर, परधन उपकार क्या बनेगा? परोपकार। या फिर दो शब्दों को जोड़ने से क्या होती है संधि? कई बार समास का भी इसका अलग डिफरेंट होता है, पर समास भी वही होता है। या फिर दूसरी संधि भी पूछ सकते हैं, विद्याधन आलय महाधन ऋषि। तो दोनों तरफ समान स्वर हों, जैसे पर के अंत में आ है और उपकार के प्रारंभ में भी उ है, तो यहाँ समान स्वर नहीं है। दूसरी तरफ उ या ई रहे तो गुण संधि होती है, दोनों तरफ आ आ या दोनों तरफ ई ई रहे तो दीर्घ संधि होती है। दीर्घ संधि कौन सी संधि के अंतर्गत आती है? तो स्वर संधि के पांच भेद हैं, उसमें पहला भेद है दीर्घ संधि, दूसरा है गुण संधि, तीसरा है वृद्धि संधि, फिर यण संधि, अयादि संधि, इस प्रकार से चलता है। सुंदर कन्या उपवास कर दी, यहाँ क्या विशेषण है? सुंदर कन्या उपवास करती है, यहाँ विशेषण है सुंदर कन्या का। रस काव्य की क्या है? तो रस काव्य की आत्मा है, ध्यान रखिए। प्रदीप शब्द में कौन सा उपसर्ग है? प्रा, पर, उपसम आदि बाईस उपसर्ग होते हैं, तो प्रदीप शब्द में प्रा उपसर्ग है।
और भी कई उपसर्ग होते हैं, बाईस संस्कृत के हैं तो वो हिंदी में लागू होते हैं। विश्वविदित क्षत्रिय कुलद्रोही, विश्वविदित क्षत्रिय कुलद्रोही, यहाँ जो राम, लक्ष्मण और परशुराम तीनों का संवाद सूरदास जी की रचना से लिया गया है, आपकी पुस्तक में है। तो यह पंक्ति क्षत्रिय कुलद्रोही परशुराम जी के लिए आई है, तो इसका उत्तर परशुराम होगा। सही जोड़ियाँ मिलाएँ तो श्रृंगार रस की जोड़ी किससे मिलेगी, जयशंकर प्रसाद की किससे मिलेगी? तो श्रृंगार रस की जोड़ी मिलती है रति से, क्योंकि ये स्थायी भाव रति है। जयशंकर प्रसाद छायावाद के कवि हैं, जानते सच्चिदानंद अज्ञेय प्रगतिवाद के हैं। रौद्र रस, रौद्र रस का स्थायी भाव है क्रोध, शांत रस का स्थायी भाव है निर्वेद, और सहस्त्रबाहु आया है अर्जुन के लिए। ऐसे और भी आप नौ के नौ रसों के स्थायी भाव याद रखिएगा। इसके बाद प्रश्न नंबर छः, काव्य किसे कहते हैं? तो काव्य की परिभाषा भी खालिस्तान में भी आई थी कि रमणीय प्रतिपादक या रसात्मक वाक्य काव्य है। खंड काव्य और महाकाव्य किसे कहते हैं? दोनों की परिभाषाएँ लिखिएगा। गद्य विधाओं का परिचय दें और किन्हीं दो में अंतर लिखें। गद्य विधा में कौन कौन से आते हैं? तो आलोचना, निबंध, एकांकी, नाटक आदि जो छह हैं, इनमें से किसी छहों की छह की परिभाषा आप पढ़ें और इन छह में अंतर भी आप समझ जाएंगे यदि परिभाषा आप पढ़ेंगे तो बिल्कुल आने की संभावना है। अगला, तुलसीदास जी अथवा सूरदास जी की परिचय रचना लिखिए, उनका परिचय रचना सहित लिखना। तो तुलसीदास जी को की रचनाएं क्या हैं और सूरदास जी की रचनाएं क्या हैं। सूरदास जी की रचनाएं तो अभी पेपर के पहले ही जस्ट शुरू के क्वेश्चंस में आई थी, तो चारों तीनों ऑप्शन सही थे, तो वो हो जाएंगी। तुलसीदास जी की रामचरितमानस आदि और भी रचनाएं प्रसिद्ध हैं। आगे चलते हैं, संधि के कितने भेद होते हैं उदाहरण सहित बताइए। तो संधि तीन प्रकार की होती है, स्वर, व्यंजन और विसर्ग। आप उदाहरण दे दीजिएगा। रस किसे कहते हैं? रस काव्य की आत्मा को रस कहते हैं, और जो आनंद की अनुभूति कराए सहृदय के हृदय में वो रस है, उनके नाम नौ रस है, उनके नाम लिखना। लक्ष्मण ने वीर की क्या विशेषता बताई है? रामचरितमानस का जो लक्ष्मण परशुराम संवाद है उसमें उन्होंने कहा है, तो ये उसका आंसर हो गया। राम वृक्ष बेनीपुरी जी की रचनाओं के नाम लिखें, तो राम वृक्ष बेनीपुरी जी की रचनाओं के नाम लिखना, ये राइटर्स हैं, आपकी पुस्तक में ही है। उसके बाद तत्सम और तद्भव में क्या अंतर है, ये बहुत सरल प्रश्न है। तत्सम तद ओरिजिनल संस्कृत के ही होते हैं और तद्भव अपभ्रंश हो जाते हैं, सरल हो जाते हैं थोड़ा बोलने में, संस्कृत जैसे नहीं होते हैं। शिव पूजन सहाय की रचना माता का आंचल से क्या सीख मिलती है आपको बताना। माता का आंचल नाम ही स्पष्ट है कि बच्चे माँ के पास ज़्यादा अच्छा अनुभव करते हैं। अगला है छायावाद व प्रयोगवाद में अंतर लिखिए। तो छायावाद के तो आप जानते हैं जयशंकर प्रसाद जी और प्रयोगवाद में सच्चिदानंद अज्ञेय जी, तो इनमें अंतर स्पष्ट कीजिए, क्या इनमें दोनों में अंतर चलता है। दोहा छंद अथवा हरिगीत का की परिभाषा लिखें, आपको कोई भी सवैया भी आ सकता है या कुछ भी हो सकता है। तो दोहा और हरिगीत का तो समझ में आना ही चाहिए। उन्नीस प्रश्न नहीं छपा है तो आप अपने मन से समझें। अखबार हेतु अपने घर के उद्घाटन का एक विज्ञापन बनाएं, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, ज़रूरी नहीं है। कोविड महामारी के सावधानी पर एक निबंध लिख सकते हैं आप, बन सकता है।
उसके बाद कक्षा शिक्षक का एप्लीकेशन आ सकती है। लक्ष्मण परशुराम संवाद पाठ का सार अपने शब्दों में लिखें, क्या सीख मिली, उसका मतलब क्या है। समास के भेद लिखकर किन्हीं दो की परिभाषा से उदाहरण लिखें। समास छह प्रकार के होते हैं, तत्पुरुष, अव्ययीभाव, कर्मधारय, द्विगु, द्वंद्व और बहुव्रीहि। इसमें से आप किसी भी समास का उदाहरण लिखेंगे। तत्पुरुष में तो जैसे काकी के मैं पे कर ये हट के तत्पुरुष समास बनता है। उदाहरण के लिए जैसे राम बाग यानी राम का बाग, राज सेवक यानी राजा का सेवक, तत्पुरुष के हो गए। बहुव्रीहि या अभी मैंने अव्ययी भाव को बताया था, जब आगे अव्यय हो तो जैसे उपकृष्ण, प्रतिदिन, दिन दिन, दिन दिन नहीं, दिन दिन दूसरे में आएगा, प्रतिदिन आदि। अगला निपात के उदाहरण देकर स्पष्ट करें। निपात की अभी मैंने परिभाषा बताई थी कि जो अव्यय होते हैं और शब्दों को जोर देने में काम में आए। जोर देने से मतलब है मैं तो जाऊंगा, मैं भी जाऊंगा, यहाँ पर भी या तो शब्द से जोर दिया जा रहा है। इस प्रकार से ये क्वेश्चंस हुए, आशा है आपको समझ में आए होंगे। इसमें से बहुत से क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो आप इसको अच्छे से ध्यान से पेपर देने।